गैज आज की वीडियो CDN क्या है और अपने website में domain कैसे setup करेंगे और domain में क्या SEO होता है कि domain को किस तरे से set करने तो मेरा domain पहले rank करेगा तो जी हाँ domain में भी SEO होता है तो आज के इस वीडियो में इसी topic पे बात करने वाला हूं सो विदाउट वेश्टिंग टाइम लेट्स बेगाएं हाई है सेब्सक्राइब करना है है डोमेन में भी SEO होता है तो जी हाँ डोमेन में भी SEO होता है वो कैसे करना है और CDN क्या है CDN कैसे setup करना है या फिर अपने website को fast कैसे बनाना है और DDoS के attack से कैसे बतना है इसे मैं जल्द से जल्द आपको बताऊंगा कम से कम समय में सुवाइस वीडियो स्टार करते आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कि उधिए करने के बाद आपको बैल बटन का आइकशन मिलेगा वहां पे क्लिक करिए और सेंड अल नोटिफिकेशन कर दीजिए जिसे आपको सारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए चलते है अपनी साइट पर जहां तो गाइज डोमें और अपने ब्लॉगर एकाउंट को भी साइन कर लीजिए अपने के साथ पर सेट पर जाएए सेटिंग्स पर आपको बेसिक सेटिंग पर ही मिल जाएगा आपका डोमें यहाँ यहां चुछ चार चीज मिल जाएंगी जो आपके सीनें सर्वर होंगे सेनें को कहा सेब करना एं मैं बताएंगा की कैसे करना है आपको यहां से मैं मैंनेज प्याहता हूं टेक्निकल्ट्रेक्स.xyz और गाइज मुझे पिछले वीडियो पे कमेंट मिला किसे लाइब स्ट्रीम करें यहां पर अपना डोमेंट नेम सर्च करिए तो जैसे ही आप अपने डोमेंट नेम का फॉस्ट लेटर टाइब करते हैं यह आपक मिलेगा है यहां पर आपको रिकॉर्ड और नेम सर्वन मिलेगा अप वात करते हैं cdn की cdn का मतलब होता है content delivery network its mean जो आपने यह पोस्ट डाला है इस पोस्ट को को डिलेवर करने के लिए जो network का यूज़ करते हैं उसे cdn जते हैं और यह देखे मेरी other website की speed देखे और इस की स्पीड देखिए इस वेबसाइट की स्पीड आपको कुछ रब कुछ इंक्रीज तो जरूर मिलेगी तो यह किवल सीडियंग के ही करन्ड पॉसिबल हो पाया है मतलब जब आपका कॉंटेंट डिलेवरी नेटवर्क फास्ट रहेगा स्पीड भी डिटेक्ट कर लेता है करने के लिए आपको बस जीमेल और पासवर्ट की जोड़त पड़ेगी आप फिल कर दीजिए पासवर्ड और अग्री करके क्रियेट कर लिजे मैं अलेडी क्रियेट कर चुका है तो मैं लॉग इन हूं इसके डैसबोर्ट पर यहां पर आईए आप डिनस पर जब आप डिन जोननाम की फाइल मिल जाएगी उसे आप डंट कर लिजी डहर्ट Dang XL कर लिजेए ऑ फ़र्मेट में और यह वी ओपन के लिए मंग रहा है तो डॉनलोड कर लिए ट्याइक सर्फ बेंक बर इसे अप努लोड कर लिजेए इस पे और अप्लोड करते ही आपका पूरा डिनस इस और guys यहाँ पर आपको दो name server मेरेंगे, इन दोनो name server को आप save कर लिजे, copy कर लिजे और उसके बाद आपको domain manage पर जाके name server पर change कर देना है, that's it guys आपको DNS setup हो गया और guys यह DNS setup करने से आपकी website की speed बढ़ेगी, जिससे आपकी ranking बढ़ेगी तो I hope guys यह वीडियो आपको समझ में आई होगी, और cloud fair में आपको DNS setup करना बहुत important है, आप जाइए setup जिरूर करिए अगर आपने नहीं किया है और cloud fair totally free है, cdn, so guys बहुत काम company आपको cdn free में provide कराती है, और cloud fair उन में से ही है, so guys आई यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को like कर दीजिए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe ही किया, तो subscribe कर लिजिए, मेलता है अगले वीडियो में नए और interesting topic के सा गुडबाए, टेक केर, कीप वाचिंग टेथनिकल ट्रेक,